बाजपा की सद्धिता अभ्यान की बैठक में हंगामा हुआ मंडला अध्यक्षियों नहीं जिलापरभारी की कारिशेली पर प्रश्ण चिन लगाया दूसरी और भाजपा की पदाधी कारी पर लाखो रुपे हर अपने और जूठे केस में फसानी की धमकी देने का आरूप लगाते हुई लोगों ने हंगामा किया चेमरावल रोड पर भाजपा के जिला कारियाले पर सनीवार को सदसिता अभ्यान की संबंध में बैठक और कारेश शाला हुई इसमें प्रदेश मंत्री वर जिला प्रभारी डॉक्टर चंद्र मोहन ने कहा कि हमारे पास नरिंद्र मोदी और योगी आद्युतिनाज जैसे प्रधान मंत्री वा मोख्य मंत्री है उनकी हाथों को मजबूत करने के लिए संगठन को मजबूत कर एक सतंबर से पार्टी के सदसिता अभ्यान को सफल बनाए इसको लेकर आपको बता दे कि जला अध्यक्ष वेदपाल उपाध्यक्ष ने कहा कि हम सभी मिलकर सदसिता अभ्यान के लक्ष को पूरा करेंगे जैसे ही बैठ संपन हुई वैसे ही मंडला अध्यक्ष ने हंगामा शुरू किया मंडला अध्यक्ष संजय और पध्याई के साथ हुई मारपीट के मामले में कारिवाई ना होने जुलप रभारी द्वारा सहयोग ना करने का आरोप लगाया एक नेता पर लाखो रुपे की धन रासी ना देनी जूटे मुकदमे में फसाने का भी आरोप लगाते हुए हंगामा किया गया प्राणा जी आज भाजब पादादिकारियों से आपकी काफी मुझा भासा हो रही कि किस मामले को रहे गड़े लिए तो उसके बाद भाग्पट के अंदर इसका हमें कंप्यूटर जो होना सब कुछ हमारा है हम कुछ हम पैसे मेरे और मेरी माताश्री के मेरी माताश्री के कमेटी जिसमें की असी हजार उपे इनके बकाया एक है माताश्री के क्या नाम है कहा के रहने वाले आप अच्छा पददिगर्जु सिखायट करी क्या आश्वसंद्या आप आश्वसंद्या जो पारिक्टी में कोई भी गलत काउंगरता उसके खिलाब कारवाई होगी ठीक है और उसनों लिखित में इची हमसे मांगी है तो इसी वीच एक और व्यक्ति राकीस त्यागी का बयान सामने आया है उन्होंने बीजेपी की नीता पर बड़ा आरोप लगाया है क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए शुबनाम राकेस क्याविए त्यागी जागी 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 भाजपा कारया लेपा हंगामा हुआ किस बात को लेकर हंगामा हुआ यह सब भाजपा कारया करता है सब भीजेपा है जुड़े होगा एक प्यजेपी नियुक्ति कह रहा सब पाई जो लोगोगों के पूंजी स्कीम चलाता है कि पैसे हिसाब करता है पचास लाक रूबर लिख रके हैं उसके बाद किसी कमेंटे में बोकिसी में किशी में इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए पंजाब केस्टी डॉट कॉम को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नम्हुलिक धन्यवार